बरसात के मौसम में सुकरों में होने वाली बीमारी से उनका बचाव कैसे किया जाए, क्योंकि बहुत ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो बरसात में होती हैं, पानी की वजह से भी, बरसाती पानी की वजह से भी होती हैं, तो उनके बारे में जानना बेहद ज़रूरी होता है। तो चलिए देखते हैं फीचर और लेते हैं जानकारी।
बरसात के मौसम में सूकरों की देखभाल कैसे करते हैं?
नमस्कार सभी किसान किसान भाई बंधुओं को। बरसात के मौसम में खुरपका मुंहपका रोग ये बहुत ही अधिक मात्रा में होता है और उनके खुर में घाव हो जाता है, उनके मुँह में घाव हो जाता है और उनका जो जो थन हो जाता है, थन जो होता है वहाँ पर लाल लाल चकत्ते हो जाते हैं, टेम्परेचर उनका बढ़ जाता है, बुखार हो जाता है और उस वजह से वो लोग खाना भी नहीं खा खा पाते हैं। इस तरह से बरसात में और भी कुछ बुखार हैं, जैसे कि पेचिस पेचिस जो होता है उसमें उसे पतला पैखाना हो रहा होता है, तेज़ी से वज़न घट रहा होता है। स्वाइन फ्लू जो है, स्वाइन फ्लू में इसमें उसका सर्दी खांसी छींक बुखार आने लगता है, सांस फूलने लगता है और भूख नहीं लगती है, शरीर कमज़ोर हो जाता है, सुस्त हो जाता है।
सर्रा, यह एक संक्रामक बीमारी है जिसमें रुक रुक कर ज्वर आना, रक्त अल्पता, शरीर के आश्रित भागों में सूजन, आँखों और नाकों से स्राव और अंत में बेचैनी जैसे लक्षण पाए जाते हैं। यह बीमारी टबेनस स्टोमोक्सिस जैसी मक्खियों के काटने से फैलती है। इस रोग का निदान पशु के रोग के लक्षणों के आधार पर एवं प्रयोगशाला में रक्त परीक्षण के द्वारा सफलतापूर्वक किया जा सकता है।
जैसे कि एफएमडी रोग ही हो गया, खुरपका मुंहपका रोग, उसके सेवन सब टाइप्स होते हैं, तो उसमें भी उसमें भी और सब टाइप्स होते हैं, तो जिस वजह से आपके जो आ, अगर टीकाकरण हुआ हो तो भी आ, हो सकता है कि उसका आ, उसको एफएमडी का रोग पकड़ ले। इन केस अगर टीकाकरण होने के बावजूद अगर एफएमडी का रोग हो जाता है तो भी को तो आप कोई ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक जैसे कि एम्पीसिलिन हो गया, एमोक्सिसिलिन हो गया, एनरोफ्लॉक्सासिन, ये सब आप दे सकते हैं।
थिलेरियोसिस, इसमें सतहीय लसिका पर्वों के आकार में वृद्धि, उच्च ज्वर, रक्ताल्पता, पीलिया और कमजोरी जैसे लक्षण पाए जाते हैं। यह बीमारी प्रोटोजोआ परजीवी की एक प्रकार के द्वारा होती है। यह बीमारी सामान्यतः गर्मियों और बरसात के मौसम में ज़्यादा होती है। इस रोग का निदान पशु के रोग के लक्षणों के आधार पर एवं प्रयोगशाला में रक्त परीक्षण के द्वारा सफलतापूर्वक किया जा सकता है।
बरसात के मौसम में क्या होता है कि जितने भी हमारे शुकर जो होते हैं उन लोगों को चमकन का शिकायत होता है, उनके शरीर जो होते हैं, उन जो बाल जो होते हैं उसमें कीड़े लग जाते हैं, जिस वजह से वो लोग अपना घर का जो दीवार होता है उसमें वो अपना शरीर को रगड़ना शुरू कर देते हैं। तो उसके लिए आपको चाहिए कि जो गैमेक्सिन पाउडर होता है उसे आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा कुछ लोग एक खौरा करके एक बीमारी होता है, उसमें क्या होता है कि मतलब वो जो रगड़ रहा होता है अपने शरीर को, तो कोई खंबा कर कोई खंबा में गंधक गंधक को आप बोरा से बांध करके रख दीजिए और उसके बाद फिर जो सुअर होता है वह उसमें अपना शरीर को रगड़ेगा तो अपने आप उसका चमकन का धीरे धीरे निवारण हो जाएगा।
लाल पानी ज्वर, इस बीमारी को चिचड़ी ज्वर, लाल ज्वर, दिल्ली ज्वर जैसे अन्य नामों से भी जाना जाता है। इसमें उच्च ज्वर, रक्त अल्पता और मूत्र में हीमोग्लोबिन की उपस्थिति जैसे लक्षण पाए जाते हैं। इस बीमारी का उष्मायन काल पाँच से दस दिनों का होता है। इस रोग का बचाव इनके संवाहकों से चिचड़ी की संख्या को नियंत्रित करके किया जा सकता है। इस रोग से बचाव के लिए टीकाकरण भी एक विकल्प के रूप में उपलब्ध है।